नमस्कार भई आप बहुत बहुत स्वागत है देख रहे हैं जोतिश जराहट की आपके साथ मैं हूँ आपका इश्टो फ्रेंड संतोशी बात करेंगे मेरेड लाइफ सीरीज में एक और बदनुमा दाग की जिसका नाम है प्रेद बाधा प्रेद बाधा पर हमने बहुत सारे कारिकरम किये हैं बहुत सारी सीरीज हमने चलाई है हमारे खासे 30-35 वीडियोज पड़े होंगे हमारे एश्टो फ्रेंड संतोशी नामा की यूट्यूब चैनल पर और यहां पर भी बहुत सारे वीडियोज आपको मिलेंगे मित्रो प्रेद बाधा कुछ-कुछ वैसा ही है जैसे आपके दामपत्य जीवन में किसी का आना बस शर्ट इतना होता है कि इसमें जो आपके दामपत्य जीवन में आता या आती है वह अद्रिश्य होती है जिसे हम पैरानॉर्मल, इन्विजिबल पावर, भूत, प्रेत, नाम दे लेते हैं यह अद्रिश्य शक्ति एक मानो रूप में नहीं आती, एक सा सरीर नहीं आती अपितु अद्रिश्य अवस्था में होती है मित्रों इस प्रकार की परिस्थतियां जब जनमांक में होती है तो कई पीड़ी तक चलती है यह व्यक्ति विशेश पर भी श्राप हो सकता है या कुटुम्ब श्राप का प्रभाव भी हो सकता है ध्यान से समझेगा एक एक पंक्ति को मैं कुंडली का योग बताऊंगा ब्यवहारिक्ता बताऊंगा सब आपके साथ हम शेयर करेंगे सब हम आपके साथ शेयर करेंगे सबसे पहली चीज है कि प्रेत बाधा एक प्रकार की पीड़ा है कुंडली में एक प्रकार का दुरियोग है लेकिन जब इस प्रेत बाधा का संबंध कुंडली के दुतिय भाव से होता है तो यह आपके दामपत्य जीवन पर प्रभाव डालने लगता है प्रेत हमने अभी बताया एक इन्वीजिबल पावर एक अद्रिश शक्ती जो 99.9% टाइम्स नेगेटिव होती है तो कुटुम्ब पर प्रभाव है आप कहीं ब्याही गई आप कहीं ब्याह के गई लड़की हैं आप कुटुम्ब पर प्रभाव है आप दूले बने आप दूला बने आप की शादी हुई 99.9% प्रेत बाधा से पीडित व्यक्ति के जीवन में प्रेत बाधा वाली ही महिला पतनी के रूप में आती है यह मैंने निन्यान विप्रस्चत देखा है दोनों में मिलने मिलना है, कन्फर्म मिलना है कन्फर्म मिलना है इसके सिम्टम्स हम आपको बता देते हैं सबसे पहली चीज प्रेत बाधा से पीडित, इस्तिरी और पुरुश आपस में sexually de-attach हो जाते हैं सबसे बड़ा प्रभाव जो पढ़ता है प्रेत बाधा का उसमें आप दोनों के अंदर एक दूसरे के प्रती sexually attraction बिल्कुल finish हो जाता है, शून्ने हो जाता है, खतम हो जाता है this is the first and highest markable symptom of प्रेत बाधा यह आने के साथ ही हो सकता है, स्वहाग रात वाले दिन से ही या पांस साथ महीना च्छे महीना जब प्रेत बाधा वाला योग जागरित हो जाता है आवशक नहीं है कि immediate हो हो सकता है कि 7-8 महीने बाद प्रेत बाधा वाले योग कारक ग्रह की दशा अंतरदशा शुरू हो जाए अचानक से सामान तोर पर जो हमने देखा है 6 महीने से लेके 6 वर्ष के भीतर में इसका प्रभाव बहुत प्रबल होता है लगभग 24 साल से लेकर के 26 साल तक की अवस्था में इसका प्रभाव बहुत प्रबल होता है तो पहला सिम्टम यह हुआ कि एक दूसरे के प्रती सारीरिक आकरशन सेक्श्वल अट्रेक्शन फिनिश हो जाता है खतम हो जाता है तब क्या होता है पती महोदय और उठके गए पत्नी महोदय और उठकर गई डाइवर्जन्स भटकाव मैं एक बात गारंटी दे करके कहना चाहता हूँ आप सब जोत्शी जितने भी जोत्श विज्ञान में रुच रखते हैं मेरे शोद को देखें आप कहीं पर भी अवैद सम्मंधों की वजह से अगर कहीं पर भी मर्डर या डाइवोर्स हो हम जो योग अभी बताएंगे वह योग 110 प्रत्शत आकुरेट ना निकले तो जो कहीं सो उसमें 99 दस्मनों नो प्रत्शत प्रेत बाधा के ही सिंटम्स मैच करेंगे confirm मान करके चलें होने ही होना ही होना है तो आईए अब हम सिंटम्स बता दिए मुख्य सिंटम्स हमने बता दिया बाकी प्रेत बाधा के जितने सिंटम्स होते हैं आईड़ लाइफ वाला जो समस्य है वो यहीं से आरंभ होता है इसी में आता फिर भटकाव हो जाता है भटकाव के बाद फिर बात खुलती है सूरी का प्रभाव होता है तो बात खुलती है तो जगड़ा होता है लडाई होती है तलाग हो जाता है कुंडली का आप योग हम बताएं जो में तत्वा है कुंडली का योग जानिए अब अश्टम द्वादस का संबंध नहां देजेगा अदुष्य शब्द आया है तो राहू आ गया राहू हटेगा नहीं राहू मूल में रहेगा अश्टम द्वादस का संबंध राहू और दुतिय भाव के साथ हो तो प्रेत बाधा के कारण तलाक लगभग निश्चित होता है लड़की का भी जर्मांग लड़के का भी जर्मांग दोनों में एहयोग समान ग्रह और भाव के साथ घटित होता है अश्टम द्वादस राहू दुतिय कहीं से भी जुड़ जाएं ठागुर्दू तु गयो ले जाते हैं कन्फर्म ले जाते हैं समय रहते इसकी शांती कराई जा सकती है प्रेद बादा शांती हम विधिविधान से कराते हैं हमारे पास विशेश मंत्र जब करता तांत्रिकों की सूची है कुमारे होते हैं प्रभाव पढ़ता है असर दिखता है समय रहते अगर करा लिया जाए तो पैसे तो फिर कमा लिये जाएंगे लेकिन रिस्ता बच सकता है तो देख लिजेगा अगर कोई शी को जरूरत रोरत होगी तो हमारे नंबर जो चल रहे हैं उस पर आप संपर कर सकते हैं मित्रों दो और तीन को आप हमसे लखनों में मिल सकते हैं चार पांच सतना में मध्यप्रदेश सतना हमा रहे हैं 25-26 जुलाई पटना में भी मुलाकात हो सकते हैं और 28-29 जुलाई राची में अब आपाइडमेंट ले सकते हैं नमस्कार सिकिष्णा शिरा ले